अपने ब्लॉग को ग्रो करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, प्रीमियम टूल्स परचेस करते हैं, लेकिन फिर भी कुछ फर्क नहीं पड़ता क्योंकि हम लोग टूल्स को सही से इस्तेमाल ही नहीं करते। लेकिन दोस्तों आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा semrush को कैसे इस्तेमाल करोगे ताकि आपको आसानी से Low Competition कीवर्ड मिले जिन पे आप पहले दिन से गूगल में रैंक कर सकते हो और उसके साथ हाई CPC keywords भी निकाल सकते हो। हाई सीपीसी बस ऐसे हवाबाजी नहीं दोस्तों, आपको जितना सीपीसी दिखेगा उतना ही सीपीसी मिलेगा। ये भी सीक्रेट तरीका है जो कि सिर्फ आप semrush को इस्तेमाल करके निकाल सकते हो, ये भी बताऊंगा। और उसके साथ लोग कहेंगे भाई semrush प्रीमियम टूल पेड है, हम लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, वो भी टेंशन नहीं दोस्तों, आप लोग फ्री में semrush को अनलिमिटेड इस्तेमाल कर सकते हो। वो कैसे, इसी video के अंदर आपको पता लग जाएगा। तो video आप लोगों के लिए काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव है, विदाउट वेस्टिंग टाइम video को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अभी हम लोग स्क्रीन पे हैं, अभी हम लोग keyword research करेंगे अपने ब्लॉग को रैंक करवाने के लिए, चाहे वो नया हो पुराना हो। सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है keyword research और ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आप यही स्टेप को सही से फॉलो करोगे तो आप लोग अपने ब्लॉग पे क्विकली ट्रैफिक जनरेट कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले अभी हम आ जाते हैं semrush के अंदर। semrush के अंदर आने के बाद आप लोगों को कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखने वाला है। सिंपली keyword research के लिए आपको सबसे पहले कीवर्ड ओवरव्यू पे क्लिक करना है, क्योंकि दोस्तों keyword research का दो प्रोसेस होता है, एक अपने नीच के अकॉर्डिंग keyword research करना, दूसरा आप अपने कंपटीटर के अकॉर्डिंग keyword research करोगे। लेकिन सबसे पहला मेथड मैं आपको रिकमेंड करूंगा वो होता है अपने नीच के अकॉर्डिंग करो, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो यूएस सिलेक्टेड है, मतलब आप यूएस के लिए करोगे। लेकिन दोस्तों आप लोग यूएस में भी बहुत सारे Low Competition कीवर्ड निकाल सकते हो, ट्रस्ट मी। अगर आपको उसके लिए डेडिकेटेड गाइड चाहिए भाई फॉरेन कंट्री के लिए कैसे keyword research करें, कमेंट करना ना भूलना। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे keyword research करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं डालता हूँ अभी गेम डालता हूँ, ठीक है, गेम, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सिंपली मैं एंटर दबाता हूँ, नहीं मैं यहाँ पे इंडिया कर देता हूँ ताकि अच्छा रहे, इंडिया आ गया इंडिया। और यहाँ पे गेम नहीं, इंडिया में पॉपुलर गेम कौन सा है, फ्री फायर, ठीक है। अभी हम लोग क्या करेंगे, सर्च पे क्लिक करेंगे। अभी देखेंगे क्या मतलब रिजल्ट है। भाई साहब इंडिया में six million searches only free fire keyword पे ही होता है और उसके साथ आप देखोगे यहाँ पे 10 मिलियन ग्लोबल वॉल्यूम है, ठीक है। इंडिया के बाद एम एक्स यानी कि शायद मैक्सिको और बी एन शायद वियतनाम वगैरह होगा, यहाँ पे सर्चेस होता है। B D Bangladesh, B R Brazil, तो समझ सकते हो। अभी आप देखोगे इंडिया में ऑलमोस्ट 50,000 keywords है, कीवर्ड वेरिएशन से फ्री फायर को लेके, और उनका टोटल वॉल्यूम यहाँ पे 29 मिलियन है, ठीक है। अभी हम लोग क्या करेंगे, सिंपल यहाँ पे व्यू ऑल keywords पे क्लिक करेंगे क्योंकि हमें चाहिए Low Competition keywords, और मैं ये इंडिया के लिए कर रहा हूँ ताकि आपको विदाउट वीपीएन यूज़ किए डेटा दिखा पाऊँ, क्योंकि अगर मैं यूएस के लिए करता उसके लिए थोड़ा सा अलग मेथड होता, वीपीएन वगैरह यूज़ करके सही से डेटा निकालने के लिए थोड़ा टाइम लगता। लेकिन अगर आप चाहते हो कि भाई हम लोग यूएस यानी कि फॉरेन कंट्री के लिए कैसे keyword research करते हैं, वो प्रोसेस मैं आपको बताऊँ, डेफिनेटली कमेंट करो। अभी आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुलेगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए इंडिया सिलेक्टेड है, आप चाहो तो यहाँ पे चेंज कर सकते हो अगेन कंट्री, लेकिन हमें अभी इंडिया के लिए ही देखना है, ठीक है। देन अभी आप लोग देख सकते हो यहाँ पे आपको मिलेगा उसका ऑल रिलेटेड जो वर्ड्स है कि अगर आप चाहो तो ओनली डाउनलोड लगा के, फ्री फायर डाउनलोड लगा के जितने सारे कीवर्ड होंगे वो दिखेगा। यहाँ पे already ten thousand keyword download word लगा के है। लेकिन यहाँ पे देखो सबसे पहले ऑल मतलब जितने सारे कीवर्ड्स है, क्वेश्चन लगाओगे मतलब ओनली क्वेश्चन रिलेटेड कीवर्ड्स आपको दिखेगा। उसके बाद broad match, phrase match, exact match, related, ये सब आपको कुछ नहीं करना है, ओनली जहाँ पे है वही रहने दो, ब्रॉड मैच पे रहने दो, ठीक है। उसके बाद ऑप्शन है वॉल्यूम, आप लोग कितना वॉल्यूम का कीवर्ड चाहते हो। भाई अगर हमें तो ज़्यादा वॉल्यूम का भी चाहिए, हमें बस ये देखना है Low Competition हो और इजी टू रैंक हो, ये दोनों अगर मिल जाता है तो और कुछ नहीं चाहिए, चाहे उसका वॉल्यूम कम हो चलेगा ज़्यादा हो चलेगा, क्योंकि स्टार्टिंग में हमें अपना ब्लॉग को गूगल पे रैंक करवाना है, ठीक है। इसीलिए वॉल्यूम को इग्नोर करेंगे। अभी हम चलेंगे के डी पे। के डी पे देख सकते हो ईजी ईजी फिफ्टी टू ट्वेंटी नाइन है, लेकिन हम लोग नया ब्लॉग है तो यहाँ पे वेरी इजी पे जा सकते हैं। अगर यहाँ पे थोड़ा सा पुराना ब्लॉग है और थोड़ा बहुत कंटेंट है साइट पे तो हम लोग यहाँ पे पॉसिबल स्टेज पे जा सकते हैं थर्टी तक, ठीक है। तो मैक्सिमम थर्टी जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम लोग सिर्फ ट्वेंटी ही डालते हैं क्योंकि हमें इजी सेक्शन में ही रहना है। देन अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो ट्वेंटी keyword difficulty के अंदर जितने सारे कीवर्ड्स होंगे वो अभी हमारे सामने आ जाएंगे। जैसे कि अभी आप देख सकते हो 807 कीवर्ड्स आपके सामने मिल चुके हैं। अभी आपको ये देखिए फ्री फायर हेडसेट हैक, ये जो कीवर्ड बहुत ज़्यादा सर्च हो रहा है, ठीक है, और इस पर डिफिकल्टी ओनली फोर्टीन है, फोर्टीन समझ सकते हो। हालांकि जो हैक वर्ड यूज है इससे इससे क्या हो सकता है, आपका AdSense पे खतरा हो सकता है, इसलिए ज़्यादातर ब्लॉगर इस पर काम नहीं करते हैं, ठीक है। तो फिर भी हम लोग इसको छोड़ते हैं, मतलब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। अभी इंटेंट है, कीवर्ड इंटेंट भी समझना चाहिए। नेविगेशनल यहाँ पे देखोगे तो कितने सारे ऑप्शन दिखेगा, देखिए informational, navigational, commercial and transaction. इस पे इतना ध्यान मत दो, लेकिन अगर आप Affiliate marketing कर रहे हो उस कंडीशन में इंटेंट बहुत ज़्यादा मैटर करता है, ठीक है। लेकिन अगर नॉर्मली आप Blogging कर रहे हो, गूगल AdSense से कमाई कर रहे हो, उस कंडीशन में इंटेंट को इतना फोकस नहीं करना चाहिए। देन ऑप्शन आता है सीपीसी। भाई मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि हम लोग एग्जैक्ट सीपीसी पता करेंगे, लेकिन अगर आप सबसे पहले सीपीसी के पीछे भागोगे तो आपका ब्लॉग कभी रैंक करेगा ही नहीं गूगल पे। इसीलिए थोड़ा टाइम आपको ट्रैफिक थोड़ा बहुत आपकी वेबसाइट पे लाओ, देन सीपीसी के पीछे भागो। इसलिए अभी के लिए हम लोग इसको इग्नोर करते हैं।
अभी जाएंगे इंक्लूड एंड एक्सक्लूड। जैसे कि अभी देख सकते हो भाई इंक्लूड हम चाहेंगे कि ये पर्टिकुलर कीवर्ड हमारे जो लॉन्ग टेल कीवर्ड या फिर शॉर्ट टेल कीवर्ड जो हमें मिल रहा है उसके अंदर पर्टिकुलर वर्ड होना चाहिए, तो उस कंडीशन में हम लोग इंक्लूड कीवर्ड्स पे जा सकते हैं, कोई वर्ड को हम लोग मेंशन कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे हम लोग एक्सक्लूड कीवर्ड को एग्जाम्पल के तौर पे समझाता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो फ्री फायर ट्रिपल एक्स, तो हम चाहेंगे भाई ट्रिपल एक्स वर्ड्स ना दिखे, तो ट्रिपल एक्स डाल देंगे और अप्लाई कर देंगे। और यहाँ पे जैसे कि हमने बोला था हैक, हमें हैक भी ना देखे, तो अगेन हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, एंटर दबाएंगे और H A C K hack apply कर देंगे। तो ये दोनों टाइप के कीवर्ड हमें नहीं दिखेगा, एक्सक्लूडेड हो जाएगा, जितने सारे कीवर्ड्स होंगे वो हट जाएंगे। जैसे कि देख सकते हो अभी हमारे सामने आ गया भाई free fire free fire diamond generator. लेकिन अभी थोड़ा और फिल्टर लगाते हैं एडवांस पे। अभी वर्ड काउंट, अगर आप चाहोगे भाई मुझे तो लॉन्ग टेल कीवर्ड चाहिए ताकि मैं क्विक रैंक कर सकूं, तो यहाँ पे आप डाल सकते हो भाई थ्री वर्ड टू फाइव वर्ड या फिर फाइव वर्ड टू एट वर्ड, ऐसे भी कर सकते हो। लेकिन ये इतना मैटर नहीं करता, ठीक है। इससे ज़्यादा बेहतर और एक फीचर है जो कि ये दोनों तो कॉम्पिटिटिव डेंसिटी इसको इग्नोर करेंगे, एस आर पी फीचर मतलब सर्फ फीचर उसको भी इग्नोर करेंगे, लेकिन यहाँ पे रिजल्ट्स इन एस आर पी यानी कि सर्फ सर्फ जितने जो रिजल्ट थे सर्च इंजन रिजल्ट पेज, जो top ten page, top twenty, top fifteen page आपको दिखता है, उसके अंदर हम लोग यहाँ पे देखेंगे कितना रिजल्ट है गूगल के पास। देखो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूंगा 99 डालो। क्यों? क्योंकि मोस्टली जो गूगल का टॉप टेन पेज होता है गूगल उसको एक एग्जैक्टली वैल्यू देता है। मतलब अगर किसी कीवर्ड के लिए टॉप टेन पेज अवेलेबल है तो गूगल ने क्या करा है, वहाँ पे प्रॉपरली रिसर्च करके हंड्रेड पेज को लिस्ट किया है, ठीक है। अगर हंड्रेड पेज से एक भी पेज कम है, नाइन्टी नाइन तक है, तो यही पे समझ जाना गूगल के पास एक रिलेवेंट पेज नहीं है इस पर्टिकुलर कीवर्ड के लिए, तो वो एक हम हो सकते हैं अगर हम अच्छे से कंटेंट लिखे। इसीलिए हम लोग यहाँ पे अप्लाई करेंगे 99 रिजल्ट इन सर्च। अभी अप्लाई पे क्लिक करते हैं, अभी देखेंगे कितने कीवर्ड है जिनके लिए प्रॉपर मतलब डेटा नहीं है गूगल के पास। अभी देख सकते हो यहाँ पे बता रहा है free fire diamond generator result बता रहा है ओनली 73, 73। तो अगर हम लोग यहाँ पे थोड़ा देख ले गूगल पे कि क्या ये सच है, तो सर्च करते हैं। अभी देखिए भाई अबाउट रिजल्ट बता रहा है भाई आ, चार करोड़ के समथिंग, लेकिन स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे देखिएगा भाई ओनली तीन पेज है। और अगेन थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे दिखाएगा आठ पेज है। लास्ट पेज पे क्लिक करते हैं यहाँ पे बता देगा भाई सेवेंटी थ्री, और यहाँ पे बता रहा है भाई SEMrush भी सेवेंटी थ्री।
तो खुद देखो, अगर ये भी बता रहा है सेम और ये भी बता रहा है सेम, मैंने आपको क्या बोला था, अगर गूगल यहाँ पे ओनली आठ पेज पे सिमट जा रहा है और 73 रिजल्ट है रिलीवेंट रिजल्ट, तो इसका मतलब ये समझ लो गूगल के पास सफिशिएंट डेटा नहीं है इस कीवर्ड पे, और इसमें यही पे आपको रुकना नहीं है। अगर आपको अभी दिखा 73 है तो खुद मत पढ़ो इस कीवर्ड पे, अभी थोड़ा और डेटा देखो, अभी डबल कोट डालो, ठीक है। कभी कभी क्या होता है इसका डेटा मैच नहीं करता है। भाई देखो ये जो कीवर्ड है इसको कितने सारे लोगों ने डाल रखा है अपनी वेबसाइट पे, अपने कंटेंट के अंदर, भाई 86,000 ने डाल रखा है। लेकिन खुद देखो भाई 86,000 ने डाल रखा है, लेकिन गूगल ने इन सबको मतलब रिलीवेंट रिजल्ट के तौर पे देखा ही नहीं। गूगल ने क्या कहा, यहाँ पे देखो इतने सारे लोगों ने डाल रखा है अपने मतलब पोस्ट के अंदर, अपने कंटेंट के अंदर, लेकिन यहाँ पे वो एक्सेप्ट कर रहा है ओनली 73। क्यों? क्योंकि गूगल को लगता नहीं कि भाई ये एग्जैक्ट डेटा है इसके लिए। तो इस कंडीशन में अगर आप भी करोगे काम तो चांस जितना बनता है उतना भी नहीं बनता है, इसलिए आपको थोड़ा सा संभलना पड़ेगा। थोड़ा और एक कीवर्ड मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे कि अगर अभी आप देखोगे स्क्रॉल डाउन करते हैं, यहाँ पे देखते हैं भाई 40 कीवर्ड है, ठीक है 40 है। तो अगर इसके हम अंदर हम चलेंगे, अभी इसको सर्च करते हैं गूगल पे, तो यहाँ पे देखो गूगल बता रहा है ओनली आठ रिजल्ट है, ओनली आठ रिजल्ट, यहाँ पे और है ही नहीं। और अगर हम लोग इसको हटा देते हैं, ये वाला शायद हाइपन है इसीलिए यहाँ पे नहीं दिख रहा है, तो इसको हटा देते हैं। अभी देखते हैं कितना रिजल्ट है, इसके लिए भी देख सकते हो ओनली आठ रिजल्ट है। अगर हम डबल कोट लगा के डालेंगे, डबल कोट लगा के डालने के बाद भाई यहाँ पे दिखा रहा है भाई 2000 से ज़्यादा है। तो और एक भी कीवर्ड देखते हैं, ऐसे हमें बहुत सारे कीवर्ड्स मिलेंगे जिन पे हम लोग रिसर्च कर सकते हैं। देख सकते हो यहाँ पे इमेज बता रहा है, इमेज के अंदर तो बहुत सारे डेटा होगा, मतलब बहुत सारे इमेजेस तो आ जाएंगे। अभी थोड़ा नीचे चलते हैं, यहाँ पे थोड़ा अच्छे से देखेंगे ताकि हमें सही डेटा मिल पाए। यहाँ पे बता रहा है भाई देख सकते हो 48 रिजल्ट, यहाँ पे बता रहा है 37 रिजल्ट। तो सबसे पहले हम लोग इसी को ओपन करते हैं, ये वाला कीवर्ड देख सकते हो। अभी यहाँ पे आपको बता रहा है कितना, देख सकते हो फाइव पेज है। तो लास्ट को ओपन करते हैं, यहाँ पे बताया 42 रिजल्ट अवेलेबल है और यहाँ पे बता रहा है 37। और SEMrush और गूगल कभी भी एग्जैक्ट डेटा मैच नहीं करेगा, थोड़ा सा इधर का और उधर का रहेगा, ठीक है। अगर आप इसको या फिर कभी क्या करोगे, अपडेट कीवर्ड इस पर क्लिक कर दोगे तो शायद ये डेटा मैच हो जाएगा, क्योंकि ये दो वीक पहले अपडेट हुआ था, ठीक है। अभी थोड़ा टाइम वेट करते हैं अपडेट होने के लिए ताकि सही डेटा दिखे, लेकिन इसमें इतना अपडेट करने अभी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी ये बता रहा है जो उसके आसपास होगा वो भी हम लोग खुद चेकआउट कर सकते हैं। जैसे कि ये हमने किया, देख सकते हो 42 बता रहा है और यहाँ पे कितना दिखेगा, थोड़ा टाइम तो लग रहा है, वेट करते हैं ताकि वो डेटा भी आ जाए। देखिए ये वाला देखिए, अभी ये बता रहा है 50, यहाँ पे कितना था, यहाँ पे था 42, लेकिन थोड़ा ज़्यादा बता दिया, चलेगा कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे 42 बता रहा है, तो एग्जैक्टली अगर हम अभी डबल कोट डालें, ठीक है, डबल कोट, तो यहाँ पे देखो ओनली 4 रिजल्ट अवेलेबल है। तो अगर आप इस तरह के कीवर्ड पे काम करोगे चांस ज़्यादा बनता है कि आप जल्दी से रैंक कर पाओ, ठीक है। सबसे पहले याद रखो कौन से कीवर्ड पे आपको काम करना है, जिस पे आपको गूगल बताएगा, मतलब यहाँ पे SEMrush भी बताएगा, कम सर्च रिजल्ट कम है, 50, 99 जितना भी कम है, और उसके बाद आप क्या करना है, इसको गूगल पे भी सर्च कर लेना, और गूगल पे सर्च करने के बाद आप इसको डबल कोट पे डालना, और उसके बाद अगर यहाँ पे कम रिजल्ट दिखता है तब आप मानना कि ये कीवर्ड को प्रॉपरली बहुत कम लोगों ने टारगेट किया है। तो ऐसे कीवर्ड पे काम करोगे तो आपको रिजल्ट मिल सकता है। लेकिन अगर आप इस तरह के कीवर्ड पे काम करोगे जो कि डायरेक्ट दिखेगा कम रिजल्ट है, जैसे कि यहाँ पे हमने देखा, देख सकते हो इस पे बताएगा भाई 8 रिजल्ट है, लेकिन जैसे ही हम लोग डबल कोट लगाएंगे तो ये बताएगा भाई 2000 वेबसाइट ने इसको सेम इसी कीवर्ड को लगा के आर्टिकल डाला है, कंटेंट डिलीवर किया है, लेकिन स्टिल गूगल उनको कंसिडर नहीं कर रहा है। तो इसका मतलब है भाई कुछ झोल है। अगर बाकी वेबसाइट ये सेम कीवर्ड को डालने के बाद भी गूगल कंसिडर नहीं कर रहा है तो चांस आपके लिए भी नहीं बन सकता है। थोड़ा सा दिमाग यहाँ से लगाना है कि इस तरह के कीवर्ड पे दूर रहना है, ठीक है। और इसी तरह के जो कीवर्ड आपको मिलेगा, डबल कोट लगाने के बाद आपको एग्जैक्टली कम, कम वॉल्यूम दिखेगा, वही कीवर्ड को आपको टारगेट करना है। लेकिन ये बस एक फेज है, उसके बाद और एक फेज आता है। वो फेज क्या है, हम लोग थोड़ा गूगल ट्रेंड पे जाएंगे, क्योंकि ऐसे कीवर्ड पे आप रैंक तो कर लोगे लेकिन ट्रैफिक आएगा कि नहीं, वो चीज़ हमें कहाँ पे समझना होगा, गूगल ट्रेंड पे। उसके लिए आप SEMrush पे डिपेंड नहीं हो सकते। फिर भी हम लोग एक बार कर, काम करते हैं, यहाँ पे इस पे क्लिक करते हैं, इस कीवर्ड का डेटा देखते हैं ताकि हमें SEMrush अच्छे से दिखा दे, ठीक है। ये पर्टिकुलर कीवर्ड का, कीवर्ड के बारे में SEMrush क्या कहता है वो भी समझ लेते हैं, देन हम लोग गूगल ट्रेंड पे देख सकते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे SEMrush बता रहा है, SEMrush का जो ट्रेंड है वो बता रहा है भाई keyword difficulty 17 है और यहाँ पे सीपीसी कम है, सीपीसी इतना ज़्यादा भी नहीं है, ठीक है। लेकिन हम जैसे कि मैंने आपको बोला, सबसे पहले हमको सीपीसी पे फोकस नहीं करना है, हमें देखना है भाई पहले अपना वेबसाइट कहीं भी रैंक हो जाए, देन हम लोग उस पर सीपीसी को फॉलो करेंगे। लेकिन यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपके सामने ट्रेंड इस तरह का दिख रहा है, मतलब ट्रैफिक धीरे धीरे इस पर ग्रोथ हो रहा है, इतना भी खराब सीन नहीं है। इसीलिए हम लोग क्या करेंगे, अभी सीधे गूगल ट्रेंड पे चले जाते हैं। यहाँ पे एक्सप्लोर पे जाएंगे, मतलब गूगल ट्रेंड मेरे पास बुकमार्क है, आप लोग भी चाहो तो बुकमार्क करके रख सकते हो। अभी एक्सप्लोर पे क्लिक करेंगे और ये जो कीवर्ड था इसको अभी हम क्या करेंगे, पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करेंगे, अरे यार नहीं हुआ, अगेन करते हैं, हो गया। अभी सिंपली इसको हम लोग क्या करेंगे, इंडिया कर देंगे।
इंडिया और यहाँ पे लास्ट सेवन डेज। देन देखते हैं भाई, देखो यहाँ पे सर्चेस आ रहा है, ठीक है। अगर बिल्कुल ही ग्राफ फ्लैट होता तो इसका मतलब है इस कीवर्ड पे सर्चेस नहीं है, लेकिन लास्ट सेवन डेज पे यहाँ पे ग्राफ उठ रहा है तो इसका मतलब है यहाँ पे सर्चेस इस कीवर्ड पे आ रहा है। तो इस कीवर्ड पे आप काम कर सकते हो। इसी तरह आप लोग low competition keyword find out कर सकते हो। याद रहे आपको डबल कोट लगाने के बाद कम डेटा दिखना चाहिए, इस तरह का कीवर्ड पे आपको फोकस करना है, नहीं तो आप झांसी पे आके इस तरह के कीवर्ड पे फोकस मत करना, आपको रिजल्ट दिखाएगा ओनली 73 है, और जैसे ही आप लोग जाओगे डबल कोट लगा के आपको दिखेगा भाई 68,000 लोगों ने, 68,000 वेबसाइट ने, पेजेस ने ये कीवर्ड को डाल रखा है, लेकिन गूगल उनको कंसिडर नहीं करता। तो ये चीज़ों को आपको समझना चाहिए, ठीक है। तो ये गया हमारा पहला स्ट्रेटेजी जिसमें हम लोग क्या करेंगे, ये तरीके से हम लोग keyword research करेंगे। तो ये हमारा पहला स्ट्रेटेजी था। दोस्तों अभी हमने रिसर्च किया अकॉर्डिंग टू निच, हमने keyword research किया, Low Competition कीवर्ड कैसे निकालते हैं मैंने आपको बता दिया, और किस तरह के कीवर्ड पे काम करोगे तो रिजल्ट मिलेगा वो भी बता दिया। लेकिन जैसे कि मैंने बोला था दो मेथड होता है, एक तो हम अपने निच के अकॉर्डिंग जाएंगे और दूसरा है हमारे कॉम्पिटिटर के अकॉर्डिंग जाएंगे। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा नीचे आएंगे। दोस्तों सबसे पहले आपको कॉम्पिटिटर चूज करना होता है, अपने निच के अंडर आप कॉम्पिटिटर फाइंड आउट करोगे, ये कौन सा हमारे लिए कॉम्पिटिटर हो सकता है। जब आप स्टार्ट करोगे आप देखोगे गेमिंग के ऊपर आपने वेबसाइट बनाया, मान के चलो आप गेमिंग के बारे में वेबसाइट बना रहे हो, तो सबसे पहले आप ये देखोगे कि भाई रिसेंटली एक साल दो साल के अंदर कौन सा वेबसाइट गेमिंग के अंदर काम कर रहा है। बहुत पुराने वेबसाइट को अपना कंपटीटर तो है लेकिन उनके साथ कम्पीट नहीं कर पाओगे, इसलिए फ्रेश वेबसाइट के साथ आपका कंपटीशन होना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले जैसे कि देख सकते हो इस कीवर्ड पे प्रोस्टर डॉट इन, शायद प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा मिस्टेक है तो देख लेना। तो ये जो वेबसाइट ये शायद रैंक कर रहा है टॉप वन में, लेकिन इसका रेफरेंस डोमेन वगैरह कुछ नहीं है। लेकिन ये वेबसाइट को मैंने ओपन करके देखा, भाई बहुत अच्छा ट्रैफिक है, लेकिन इसीलिए मैं ये वेबसाइट को चुनूंगा नहीं। और ये बहुत पुराना वेबसाइट भी है, तो मैं यहाँ पे देखता हूँ, जैसे कि यहाँ पे टॉप ट्वेंटी तक देखते हैं, टॉप हाँ, यहाँ पे देखेंगे तो ये देख सकते हो रोस्ट गेम, इसको थोड़ा देख सकते हैं। और यहाँ पे पॉइंट पॉइंट ऑफ गेमर, ये भी थोड़ा मतलब अच्छा वेबसाइट लग रहा है, इसीलिए हम लोग ये वेबसाइट को देखते हैं रोस्ट गेम, ठीक है। इसको क्या करते हैं, बंद करते हैं। देख सकते हो इसका डेटा हम हम देखेंगे ताकि हम लोग प्रॉपरली अपने कंपटीटर को एनालाइज कर पाएँ। तो सबसे पहले आप लोग देख लो ये जो रोस्ट गेम डॉट कॉम है अवेलेबल, तो इसका डेटा भाई देखो यहाँ पे कीवर्ड ओनली, ये शायद पर्टिकुलर इसी एग्जैक्ट यूआरएल पे है, तो हम लोग रूट डोमेन पे कर देते हैं। इसका रूट डोमेन का डेटा देखते हैं कि क्या सीन है, ठीक है। अभी देख सकते हो भाई फिफ्टी थ्री के ट्रैफिक है, चलेगा कोई दिक्कत नहीं। अभी थोड़ा स्क्रॉल डाउन करते हैं, ऑल टाइम मतलब ये जो वेबसाइट स्टार्ट हुआ है ऑलमोस्ट 2021 से स्टार्ट हुआ है, तो हम लोग इसको मान सकते हैं एज ए कंपटीटर, ठीक है। और देखेंगे तो यहाँ पे देखो ये बहुत सारे कीवर्ड पे रैंक कर रहा है भाई, फिल्मी हुआ और मतलब फ्री फायर कीवर्ड पे रैंक कर रहा है, तो हम लोग जा सकते हैं इसके साथ। लेकिन फिर भी थोड़ा सोचने में पड़ गया क्योंकि अगर मल्टी नीच का वेबसाइट है तो उससे हम क्या ही डेटा निकालेंगे। इससे अच्छा है हम लोग कोई वही गेमिंग वाले मतलब कीवर्ड्स का, जैसे कि गुरु गेमर, ये वेबसाइट का भी देख सकते हैं। तो आपको थोड़ा रिसर्च करना पड़ेगा क्योंकि ये थोड़ा क्रिटिकल चीज़ है। अगर आप कोई पर्टिकुलर नीच पे फोकस कर रहे हो तो आपको भी ऐसा डोमेन चाहिए जो एक प्रॉपरली नीच पे काम कर रहे हैं, तभी हम उसको कंपटीटर मान सकते हैं। जो मिल के काम कर रहे हैं एंटरटेनमेंट, मूवी वगैरह, मतलब वो थोड़ा काम पे नहीं आएंगे, तो हम लोग प्रॉपरली नीच को फोकस करेंगे। भाई ये वेबसाइट तो बहुत तगड़ा वेबसाइट है, गुरु गेमर डॉट कॉम। लेकिन स्टिल देखते हैं भाई, ये भाई साहब ये तो मतलब 2019, इसको तो आप हाथ ही नहीं लगा पाओगे। लेकिन फिर भी मैं आपको प्रोसेस बता देता हूँ कैसे आपको चेक करना है, क्योंकि ये आपको देखना पड़ेगा। कंपटीटर को एनालाइज करने के लिए आपको थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। कैसे कंपटीटर फाइंड करते हैं वो एक एग्जैक्टली सेपरेट video बन सकता है, लेकिन मैं आपको ये भी कंपटीटर का कीवर्ड कैसे एनालाइज करते हैं वो बता देता हूँ। लेकिन अपना कंपटीटर चुनना भी एक प्रोसेस होता है, वो इस video में बताऊंगा तो video बहुत लॉन्ग बन जाएगा, ठीक है। तो सिंपली अभी हम क्या करेंगे, नीचे आएंगे, टॉप ऑर्गेनिक कीवर्ड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें सारे के सारे कीवर्ड दिख जाएगा, ठीक है। और कीवर्ड दिखने के बाद आप लोग यहाँ पे क्या कर सकते हो, स्क्रॉल डाउन करोगे, अभी डेटा लोड हो गया, अभी आप लोग देख सकते हो। अभी हम लोग सिंपली इसको क्लोज कर देते हैं, ठीक है। अभी आपके सामने सारा का सारा डेटा अवेलेबल हो चुका है। अभी आप लोग देखिए, अगर हम कंपटीटर के कीवर्ड पे रैंक करने के लिए कोशिश करेंगे तो सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे, अगर मैंने इसीलिए आपको बोला कि आप अपने एज मतलब एक साल दो साल पुराने कंपटीटर को ही फाइंड करना। क्यों? क्योंकि अगर वो रैंक कर सकते हैं तो आप भी रैंक कर सकते हो, ये दिमाग में बिठा लो, ठीक है। अभी हम लोग क्या करेंगे, यहाँ फिल्टर लगाएंगे। सबसे पहले मैं कहूँगा आप लोग फिल्टर लगाओ टॉप थ्री में, ठीक है। टॉप थ्री में फिल्टर लगाओगे तो इसका मतलब है अगर आपका नया फ्रेश कंपटीटर टॉप थ्री में आ सकता है तो आप भी टॉप थ्री में आ सकते हो। ये दिमाग लगाना है आपको, क्योंकि अगर पुराना कंपटीटर होगा उसका ऑथोरिटी है तो वो टॉप थ्री में आ सकता है, लेकिन आप नहीं आ पाओगे, चाहे कीवर्ड जितना मतलब low-competition वाला हो, ठीक है। इसीलिए सबसे पहले आपको कंपटीटर कम एज वाले मतलब फ्रेश डोमेन को चूज करना पड़ेगा, ठीक है। टॉप थ्री में देखा कि भाई यहाँ पे ट्रैफिक इतना आ रहा है और ये सारे कीवर्ड पे रैंक कर रहे हैं, और केडी आपको भी फिल्टर करना है भाई, वेरी इजी, ठीक है, वेरी इजी, then apply. और इसके अंदर आपको और कुछ नहीं करना है, बस ये दोनों, ठीक है, टॉप थ्री में और वेरी इजी लगा के देखना है भाई कौन सा कौन सा कीवर्ड है जिस पे ये वेबसाइट आपका कंपटीटर रैंक कर रहा है, ठीक है। लेकिन ये डेटा आपके लिए सही नहीं होगा क्योंकि देख सकते हो केडी यहाँ पे कम है, पोजीशन आपके सामने है और वॉल्यूम आपके सामने है। लेकिन दोस्तों ये जो वेबसाइट का हम देख रहे हैं ये सही कंपटीटर नहीं है हमारा। देख सकते हो यहाँ पे एक्ट्रेस फॉर नाइट, यहाँ पे कुछ ना कुछ कीवर्ड आ रहा है, लेकिन आपको क्या चाहिए, आपको सही डेटा चाहिए। तो आपको सबसे पहले सही कंपटीटर को फाइंड आउट करना पड़ेगा। और how to choose a competitor, हमारा कंपटीटर को हम कैसे चूज करेंगे उसके लिए हम लोग सेपरेट वीडियो में बात करेंगे, ठीक है। बहुत सारे मेथड है जिससे कि हमें फ्रेश कंपटीटर मिल जाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इस दोनों मेथड को यूज़ करके अपने लिए रिसर्च करना पड़ेगा Low-competition कीवर्ड, ठीक है। लेकिन पहला प्रायोरिटी देना आप अपने निच के अकॉर्डिंग Low-competition कीवर्ड निकालने के लिए, ठीक है। देन अभी हम चलते हैं सीपीसी, एग्जैक्टली सीपीसी हम कैसे पता कर सकते हैं। दोस्तों अभी हम लोगों ने ये देख लिया कि भाई keyword research कैसे करते हैं। अभी हम लोग क्या करेंगे, देखेंगे भाई हाई सीपीसी कीवर्ड कैसे फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अगेन हम लोग क्या करते हैं, स्क्रीन पे चलते हैं। तो अगेन हम लोग क्या करेंगे अभी दोस्तों, सबसे पहले हम लोग कीवर्ड ओवरव्यू पे ही चलेंगे, ठीक है। कीवर्ड ओवरव्यू पे चलने के बाद अभी हम लोग क्या करेंगे, हाई सीपीसी कीवर्ड हमें चाहिए। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, कुछ ऐसे कीवर्ड डालेंगे जैसे कि हमने डाला था फ्री फायर, ठीक है। सबसे पहले ये देख लो, फ्री फायर मैं अगेन डालता हूँ ताकि आपको सही डेटा दिखा पाऊँ, ठीक है। फ्री फायर का जो कीवर्ड हमने डाला, अभी आपके सामने पूरा का पूरा डेटा आपके सामने है। तो यहाँ पे खुद देखो, ये जो कीवर्ड है इसका सीपीसी बता रहा है 0.04। गूगल भी कुछ बताएगा, गूगल कीवर्ड प्लानर पे भी आपको सीपीसी दिखेगा, लेकिन क्या वो एग्जैक्ट सीपीसी होगा? क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको यही सीपीसी कब मिलेगा, जब कोई वेबसाइट या फिर कोई वेबसाइट ओनर इस कीवर्ड पे ऐड रन कर रहा होगा, तब आपको ये सीपीसी मिल सकता है। समझ पा रहे हो ना, तभी आपको ये सीपीसी मिल सकता है। अगर ये कीवर्ड पे ऐड नहीं चल रहा है, जैसे कि यहाँ पे एड्स SEMrush बता रहा है भाई कोई भी ऐड इस कीवर्ड पे नहीं चल रहा है, तो कैसे हम लोग काम करेंगे? क्योंकि अगर हम उम्मीद करेंगे यही सीपीसी को, तो यहाँ पे कोई भी ऐड नहीं चल रहा है तो हमें सीपीसी नहीं मिलेगा, समझ रहे हो ना। तो हमें कैसे सीपीसी मिलेगा? यहाँ पे जो यूजर ये वेबसाइट पे आएगा उसका ब्राउजर केच होता है, ठीक है। वो उसने क्या सर्च किया है उसका सर्च हिस्ट्री के अकॉर्डिंग उसको ऐड दिखेगा, उस हिसाब से वो क्लिक करेगा, उसमें ज़्यादा सीपीसी मिल भी सकता है, कम सीपीसी भी मिल सकता है। उस कंडीशन में हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो सीपीसी हम देखेंगे, ये कीवर्ड पे अगर ऐड नहीं चल रहा है तो उसका सीपीसी को भूल जाना ही सही है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे कुछ ऐसी कीवर्ड डालूं जिनका ऐड चल सकता है, ठीक है, जैसे कि होम लोन, होम लोन में डालता हूँ। होम लोन डालने के बाद यहाँ पे देखो, यहाँ पे सीपीसी बोल रहा है 0.37 और यहाँ पे बता रहा है कि भाई एक ऐड चलता है। तो इस पे आप क्लिक करोगे, शायद अभी ओपन नहीं हो रहा लेकिन स्क्रॉल डाउन करते हैं, यहाँ पे आपको दिखेगा ऐड हिस्ट्री, ठीक है। यहाँ पे बता रहा है ऐड हिस्ट्री और यहाँ पे बता रहा है देखिए वही, मतलब एक ऐड चल रहा है, यहाँ पे जाएंगे ad history, view full report पे क्लिक करेंगे।
जैसे आप लोग व्यू फुल रिपोर्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जितने सारे ऐड चले हैं ये पर्टिकुलर कीवर्ड पे वो दिखेगा। भाई ये H S B C dot com, I C I C I bank, Tata Capital, ये सारे वेबसाइट ने क्या किया है, इस कीवर्ड पे, इस पर्टिकुलर कीवर्ड पे ऐड रन कर रहा है, ठीक है। और क्या डेटा देखेंगे इनको आप देखिए, ये जो वेबसाइट है H S B C dot com, ये कितना इन्वेस्ट कर रहा है यहाँ पे, ads traffic price cost in U S D, मतलब दो हज़ार डॉलर इन्वेस्ट कर रहा है। ये वाला बैंक यहाँ पे फोर्टी थाउजेंड डॉलर इन्वेस्ट कर रहा है और H D F C bank यहाँ पे थर्टी थाउजेंड डॉलर इन्वेस्ट कर रहा है। और यहाँ पे ये वाला मतलब सबसे ज़्यादा कोटक यहाँ पे सात लाख डॉलर इन्वेस्ट कर रहा है। तो सबसे पहले हम कोटक को ही ओपन करेंगे, ठीक है। तो इसका आर्ट कॉपी सबसे पहले देख लेते हैं कौन सी कौन से कीवर्ड पे कोटक क्या कर रहा है, आर्ट चला रहा है। हमने डाला था home loan, home loan keyword हमने डाला था, उसके ऊपर आर्ट चल रहा है कि नहीं चल रहा है देखने के लिए। और ये सारे वेबसाइट आर्ट रन कर रहे हैं, लेकिन हम लोग अगर एग्जैक्टली होम लोन को फोकस करेंगे शायद ही हमें थोड़ा बहुत सीपीसी मिलेगा, लेकिन अभी हमें देखना पड़ेगा, ठीक है। अभी आप लोग देख सकते हो लोड हो रहा है डेटा, थोड़ा टाइम लगेगा। अभी देखिए प्रोसेस चल रहा है, क्योंकि डेटा आने के लिए ये थोड़ा मतलब हाई क्वालिटी डेटा है, थोड़ा टाइम लग सकता है आपके सामने। अभी आपके सामने सारा का सारा डेटा आ गया, ठीक है। देख सकते हो लास्ट मंथ, तो यहाँ पे देखो जो कीवर्ड है कोटक हुआ एट डबल वन, ये कवरेज है हंड्रेड परसेंट, यहाँ पे आठ चलाते हैं, टोटल वॉल्यूम इतना है। और सीपीसी देख सकते हो भाई वन एट सिक्स, मतलब एक एक सौ छियासी डॉलर का सीपीसी है, ट्रैफिक यहाँ पे मिलता है इनको ये इतना, ठीक है। और अगेन आप लोग देखिए ये भी एक keyword Kotak zero balance account, इसका सीपीसी देख सकते हो। Kotak Mahindra bank account opening, इसका सीपीसी देख सकते हो। भाई समझ सकते हो ना आप लोग तो ये सारे कीवर्ड को फोकस ही नहीं करते हो। अगर एक पर्टिकुलर इसी कीवर्ड को ओपन करते हैं, इस कीवर्ड को SEMrush पे देखते हैं क्या डिटेल्स है इसका, ठीक है। इसका भी लोड हो रहा है। तो ये कीवर्ड का यहाँ पे आर्ट हिस्ट्री दिखा रहा है, लेकिन हम लोग यहाँ पे कीवर्ड एनालिटिक्स पे क्लिक करते हैं, पर्टिकुलर इसी कीवर्ड का एनालिटिक हम देखेंगे, ठीक है, तभी हमें सही दिखेगा डेटा। देख सकते हो इसका जो वॉल्यूम है वो यूके में कम दिखा रहा है, इंडिया में ज़्यादा है, तो इंडिया में सिलेक्ट कर लेते हैं सबसे पहले, ठीक है। देख सकते हो इंडिया में इस particular keyword Kotak Mahindra bank account opening, ठीक है, अठारह हज़ार का वॉल्यूम है, डिफिकल्टी 48 है और रिजल्ट है कितना 49 है, ठीक है। और यहाँ पे सीपीसी बता रहा है, देख सकते हो एट डॉलर का सीपीसी, और यहाँ पे पाँच आठ चलते हैं। तो यही पे आप समझ लो ना, अगर आप ये कीवर्ड पे टारगेट करो कि आठ भी चल रहे हैं, ज़्यादा चांस है कि आपको यहाँ पे इंडिया पे भी पाँच डॉलर का सीपीसी मिल जाए।
क्योंकि जितना सीपीसी दिखेगा उसका 32% गूगल कट करेगा, आपको देगा 68%। तो ये होता है एग्जैक्टली सीपीसी फाइंड करने का प्रोसेस। अगर आपको यहाँ पे डाउट रहा है ना, कमेंट करो। मुझे लगता है कि ये टॉपिक थोड़ा क्रिटिकल है, इसको शायद हम लोग एक सेपरेट वीडियो में कवर करेंगे तब अच्छा होगा, क्योंकि सीपीसी फाइंड आउट करना बहुत टफ काम है, ठीक है। उसके बाद आप देखो यहाँ पे मतलब कोटक महिंद्रा बैंक इसी इन सारे कीवर्ड पे मतलब क्या करता है, आड चलाता है, जैसे कि आप देख सकते हो सीपीसी का यहाँ पे आपके सामने, ठीक है। तो अगर हम लोग थोड़ा सा डिटेल और और देखें, यहाँ पे आड कॉपीज आपको मिलेगा, इस पर क्लिक करोगे तो आपको सारा का सारा आड कॉपीज यहाँ पे मिलने वाला है। Data only available for guru और बिजनेस यूजर। तो यहाँ पे आप लोग क्या कर सकते हो, व्यू लाइव डेटा पे क्लिक कर सकते हो, अभी आपको दिखेगा, ठीक है। अभी आपको आड कॉपीज भी दिख जाएगा। अभी देखो यहाँ पे कोटक, यहाँ पे सेवन कीवर्ड पे लोन मतलब आड चल रहा है सेवन कीवर्ड पे। अभी देखो यहाँ पे भाई, यहाँ पे बता रहे हैं होम लोन, यहाँ पे ये होम लोन कीवर्ड पे हमने पहले टारगेट किया था होम लोन कीवर्ड, ठीक है। होम लोन कीवर्ड पे यहाँ पे ये सीपीसी चल रहा है, ये ऐड चल रहा है, तो मिल सकता है हाउसिंग लोन, ये मिल सकता है। और यहाँ पे कोटक होम लोन रेट, तो ये मिल सकता है। और इंस्टेंट होम लोन, ठीक है, ये भी मिल सकता है। तो यहाँ पे ओवरऑल जो बात बताना का था वो ये देखो, अगर हम लोग कोई कीवर्ड को टारगेट करते हैं, जैसे कि Kotak Mahindra bank account opening, ठीक है, तो उसके अंदर जो वॉल्यूम हमारा होगा, ये रहा वॉल्यूम, ठीक है, तो उसके अंदर ये जो सीपीसी होगा, ये सीपीसी हमें मिल सकता है जब ये यहाँ पे एड रन हो रहा होगा। यहाँ पे बात बिठा लो दिमाग में, ये जो कीवर्ड का सीपीसी हमें तभी मिलेगा जब यहाँ पे कुछ ऐड चल रहे होंगे। अगर यहाँ पे ऐड नहीं चलेंगे तो हमें ये सीपीसी मिलने का उम्मीद नहीं रखना चाहिए। ऐड चल रहे हैं तो ये सीपीसी हमें मिल सकता है। समझ में आया बात, कंसेप्ट क्लियर? जब भी हम keyword research करेंगे, जो भी सीपीसी दिखेगा, अगर यहाँ पे ऐड चल रहा है तो वो सीपीसी मिल सकता है। एग्जैक्टली वही सीपीसी नहीं, उसका 68% मिल सकता है। Clear? Clear? All doubt clear? अभी टर्म में भाई बात करेंगे कि आप लोग फ्री में SEMrush को कैसे इस्तेमाल करोगे। तो चलिए अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं और मैं आपको प्रॉपर तरीका बताता हूँ आप लोग फ्री में SEMrush को कैसे इस्तेमाल करोगे। हम लोगों ने keyword research किया, सीपीसी को फाइंड आउट किया, हाई सीपीसी कीवर्ड निकाला, सारा प्रोसेस आपने देखा। लेकिन आपके मन में यही डाउट होगा, हमारे पास तो ये पेड टूल नहीं है, तो हम लोग इसको कैसे इस्तेमाल करें। दोस्तों आप लोग इसको बिल्कुल फ्री में इस्तेमाल कर सकते हो, सारे प्रीमियम फीचर को फ्री में इस्तेमाल कर सकते हो। कैसे, अभी चलिए बताता हूं आपको। सबसे पहले दोस्तों डिस्क्रिप्शन पे फ्री SEMrush का लिंक दिया गया है, उस पर क्लिक करिए। अभी आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा, देख सकते हो।
14 डेज फ्री प्रो ट्रायल, यहाँ पे हर एक फीचर आप लोग फ्री में इस्तेमाल करोगे, वो भी 14 डेज के लिए। और एट द बिगिनिंग स्टेज ये काफ़ी है, आप इसी से एक साल के लिए अपने ब्लॉग के लिए कीवर्ड निकाल के रख सकते हो और इसके लिए आपको एक भी रुपया नहीं देना है। 14 डेज के लिए Semrush का हर एक प्रीमियम फीचर को आप लोग यहाँ पे फ्री में इस्तेमाल करोगे। और कैसे क्या करना है, कैसे अकाउंट बनाना है, प्रैक्टिकली मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ। सबसे पहले आपको सिंपल इस 14 डेज free trial प्रो पे क्लिक कर देना है। अभी आपको कुछ इस तरह का दिखने वाला है। सिंपल, अगर आप लोगों ने यहाँ पे ऑलरेडी अकाउंट नहीं बनाया है तो आपको अकाउंट बनाना पड़ेगा। अकाउंट बनाने के लिए आप लोग कंटिन्यू विथ गूगल यानी कि डायरेक्ट गूगल अकाउंट से भी जा सकते हैं, या फिर अपना ईमेल एड्रेस और पासवर्ड डालिए, या फिर अगर आपने ऑलरेडी अकाउंट बना रखा है तो यहाँ पे क्लिक करिए already have an account, then log in पे आप लोग यहाँ पे क्लिक करिए। अभी आपको कुछ इस तरह का दिखेगा। अगर आपने पहले से मतलब गूगल अकाउंट के साथ अपना अकाउंट बनाया है तो यहाँ पे लॉग इन विथ गूगल पे जा सकते हो, अदरवाइज आप अपना ईमेल एड्रेस एंड पासवर्ड डाल सकते हो। मैं यहाँ पे अपना क्रेडेंशियल डाल देता हूँ, जो कि मेरा अकाउंट ऑलरेडी बना हुआ है। अभी मैं यहाँ पे गूगल अकाउंट के थ्रू में लॉग इन करता हूँ, ठीक है, देख सकते हो मैं अभी गूगल अकाउंट के थ्रू लॉग इन किया, ठीक है, मेरा लॉग इन प्रोसेस हो चुका है। आप लोग भी लॉग इन कर सकते हो या तो अपना डेटा डाल के अकाउंट बना सकते हो। ऑलरेडी मेरा अकाउंट था इसलिए मैंने लॉग इन किया। लॉग इन हो जाने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अभी आपको कहेगा भाई यहाँ पे कार्ड नंबर डालो। दोस्तों आज के टाइम पे हर किसी के पास, हर किसी के पास डेबिट कार्ड होता है। क्रेडिट कार्ड यहाँ पे नहीं चाहिए, ओनली डेबिट कार्ड चाहिए। और यहाँ पे देख सकते हो चार्ज जो है वो टोटल यहाँ पे जीरो डॉलर बताएगा, एक भी रुपया चार्ज यहाँ पे नहीं लगेगा क्योंकि 14 डेज का ट्रायल है। उसके बाद अगर आप चाहो कंटिन्यू कर सकते हो, अदरवाइज नहीं चाहिए तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको ये लोग कोई भी चार्ज नहीं करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, आप लोगों को ऐसा लग रहा होगा भाई क्रेडिट कार्ड चाहिए, डेबिट कार्ड से भी यहाँ पे काम चल जाएगा। और डेबिट कार्ड में बस एक चीज़ एनेबल होना चाहिए, इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन, वो आप एनेबल कर लीजिए तो आपका कार्ड यहाँ पे भी काम कर जाएगा और एक भी रुपया नहीं देना है। बस आपको यहाँ पे कार्ड नंबर, एक्सपायरी डेट और C C B, sorry, C B C और सी बी बी कोड डालने के बाद आप आगे बढ़ सकते हो। मैं अपना डिटेल अभी डालता हूँ, आप भी अपना डाल लीजिए। अपना कार्ड का डिटेल डाल दिया, अभी मैं स्क्रॉल करूंगा और एंटर योर बिलिंग एड्रेस, मुझे अपना बिलिंग एड्रेस भी डालना पड़ेगा और आप लोग भी अपना बिलिंग एड्रेस डाल दो। उसके आगे का प्रोसेस करते हैं। सबसे पहले आप अपना डिटेल डाल दो, कार्ड डिटेल्स, देन अपना बिलिंग एड्रेस डाल दो, उसके बाद हम आगे फॉरवर्ड करेंगे। दोस्तों अभी मैंने अपना डिटेल डाल दिया। अभी सिंपली मैं क्या करूंगा, यहाँ पे देख सकते हो टू डेज चार्ज, यहाँ पे जीरो डॉलर, आपको बिल्कुल भी एक रुपया चार्ज नहीं लगेगा। सिंपल यहाँ पे मैं क्या करूंगा, प्लेस ऑर्डर पे क्लिक कर दूंगा और अभी इसको मैं कैंसिल करता हूँ, ठीक है। अभी प्लेस ऑर्डर पे क्लिक कर दिया तो कुछ ही टाइम के अंदर देखिए यहाँ पे हमें मुझे मैसेज भी आ गया यहाँ पे। फाइनली आप लोग देख सकते हो पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पे देखोगे तो लिखा है please allow at least ten minute for your payment to be processed, ठीक है। और अभी देख सकते हो free training session and need help, और उसके बाद बटन मिलता है स्टार्ट यूजिंग SEMrush. मैंने आपको ऑलरेडी सब कुछ बता दिया कि कैसे इस्तेमाल करना है, बस आप लोग भी फ्री में इस्तेमाल कर सकते हो भाई, आपको एक भी रुपया नहीं देना है। लेकिन कभी-कभी जब आप यहाँ पे मतलब पेमेंट करने के लिए जाओगे ज़ीरो डॉलर तक कह रहे हैं, लेकिन कभी-कभी वेरिफिकेशन के लिए वन डॉलर चार्ज कर सकते हैं, वो भी रिफंड हो जाता है। लेकिन यहीं पे आप लोग ध्यान दीजिए, आपका इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन एनेबल होना चाहिए। मैंने भी आपके सामने डेबिट कार्ड से ये प्रोसेस किया है, आपको क्रेडिट कार्ड नहीं चाहिए। अभी आप फ्री में SEMrush इस्तेमाल कर पाओगे, बस स्टार्ट यूजिंग SEMrush पे क्लिक करके, ठीक है। और यहाँ पे देखोगे आपके सामने पूरा का पूरा इंटरफेस इस तरह का दिखने वाला है। फाइनली अभी आप लोग आ चुके हैं SEMrush अकाउंट के अंदर। अभी आप लोग फ्री में इसको इस्तेमाल कर सकते हैं 14 डेज के लिए। हर एक फीचर, प्रीमियम फीचर को आप लोग फ्री में इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे दिक्कत अब कुछ नहीं है, आप लोग फ्री में अपने वेबसाइट के लिए ढेर सारे कीवर्ड निकाल लो। लेकिन यहाँ पे ये सवाल था कि क्या आप सिर्फ एक बार फ्री में ले सकते हो? नहीं, आप जितने टाइम जितने बार लेना चाहते हो ले सकते हो। वो तरीका आपको बता देता हूँ ताकि आप हमेशा इसको फ्री में भी इस्तेमाल कर सकते हो। कैसे? सिंपल बात है, याद रखिए जो बता रहा हूँ। अभी आपने अपने अकाउंट से एक बार 14 डेज का ट्रायल लिया, अभी आप चाहो तो अपने फैमिली मेंबर के अकाउंट से भी ट्रायल ले सकते हो, उसके लिए चाहिए और एक डेबिट कार्ड, ठीक है। या फिर अगर आपके पास मल्टीपल डेबिट कार्ड्स है तो उसमें भी आप जा सकते हो, मल्टीपल अकाउंट बना सकते हो, मल्टीपल टाइम्स ट्रायल ले सकते हो। लेकिन याद रखिए मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे हमेशा आपको लिंक मिल जाएगा, जब भी आपको ट्रायल चाहिए आइए डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, आप वहाँ से 14 डेज का ले सकते हो। और कभी-कभी वहाँ पे आपको 30 डेज का भी free trial मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। ये प्रीमियम टूल जिसका प्राइस आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा होगा, लेकिन आप फ्री में जब भी चाहो तब इस्तेमाल कर सकते हो अपने लिए, वो भी ट्रायल लेके। और अगर आपको अच्छा लगेगा, अगर आपका पास बजट है तो आप इसको मंथली ईयरली जा सकते हो। प्लान्स एंड प्राइसिंग में आपको दिखेगा प्रो, जो कि आपने ट्रायल लिया, और गुरु, जो कि आप देख सकते हो मंथली इसका प्राइस इतना है, और बिजनेस जो कि मंथली प्राइस इतना है। अगर आप एनुअली जाते हो तो आपको यहाँ पे डिस्काउंट, हैवी डिस्काउंट मिलने वाला है। लेना चाहो तो ले सकते हो, ये सारे पैकेजेस अवेलेबल है, ठीक है। तो इसी हिसाब से आप कंपेयर कर लेना आपको कौन सा प्लान चाहिए। अगर आपके पास बजट है, क्योंकि ये टूल काफ़ी सही वैल्यू देता है, एक प्रॉपरली अगर प्लानिंग करके आप बिजनेस कर रहे हो देन डेफिनेटली आपको जाना चाहिए।
ये प्रीमियम टूल के साथ अगर बजट है तो जा सकते हैं, अदरवाइज मैंने आपको बता ही दिया है आप लोग फ्री में कैसे इसको लॉन्ग टाइम के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, वो भी सारे प्रीमियम फीचर, ठीक है। पता लग गया SEMrush को आप लोग कैसे फ्री में इस्तेमाल कर सकते हो। भाई एक भी रुपया नहीं देना है, आप लोग फ्री में SEMrush को बहुत टाइम इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन आप लोग सब्सक्रिप्शन ले लोगे, मतलब free trial ले लोगे, उसके बाद ये भी डर रहता है ना कि शायद अगले टाइम वो चार्ज कर लेंगे, तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, सिंपली यहाँ पे आपको क्या करना है, अपने अकाउंट सेक्शन में आना है, यहाँ पे सब्सक्रिप्शन इन्फो पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको डेटा मिल जाएगा, सारा का सारा डेटा, सब्सक्रिप्शन जो भी आपका है, आपका ट्रायल सब्सक्रिप्शन है जो कि मेरा भी है, ठीक है। तो अभी हम लोग यहाँ पे ऑप्शन मिलता है रिकरिंग, यहाँ पे एक्टिव है, ठीक है। नेक्स्ट पेमेंट ऑटोमेटिक वो एक सौ उन्नीस डॉलर काट लेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हो रिकरिंग यहाँ पे एक्टिव है, तो इसको आपको क्या करना पड़ेगा, to disable recurring payments please contact us, इस पर आपको क्लिक करना है। अभी अगर आपके पास बजट नहीं है, आप सिर्फ ट्रायल लेना चाहते हो, देन आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हो। What your primary reason to unsubscribe from SEMrush, ठीक है, टू एक्सपेंसिव या फिर इट्स टू कॉम्प्लिकेटेड, जो भी आप बजट दे सकते हो वजह, यहाँ पे आप क्या कर सकते हो अदर, ठीक है, या फिर टू एक्सपेंसिव आप उसके बाद, या फिर I have experience some technical issue, जो भी जो भी आपको यहाँ पे लगेगा आप डाल के उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करोगे, ठीक है। देन आपको यहाँ पे ऐसे करके चारों ऑप्शन चूज करना पड़ेगा। I don't have client at the moment, then आप जाओगे यहाँ पे I am not sure, then आप जाओगे I don't work in digital marketing, continue, ठीक है। देन ये सब फिलअप करने के बाद लास्ट में आप लोग अपना नाम डालोगे और कंटैक्ट ईमेल डालोगे। देन उसके बाद यहाँ पे टिक करना और अनसब्सक्राइब पे क्लिक कर देना। लेकिन मैं कहूँगा कि आप इसको स्टार्टिंग में ना करें, आपको ध्यान रख के ये काम कब करना होगा। आपको ये काम जैसे ही दस दिन खत्म हो जाता है, चार दिन हाथ में बचेगा तब कर लीजिएगा। लेकिन मेक श्योर ये कर भी ले, क्योंकि अगर आपके पास बजट नहीं होगा तब दिक्कत आएगा। इसीलिए मेक श्योर आप इसको फ्री में इस्तेमाल कर सकते हो, और जितना ज़रूरी है इसको फ्री में इस्तेमाल करना, उतना ज़रूरी है ये प्लान को कैंसिल मोड पे लेके आना, ठीक है। ऑल क्लियर? तो ये प्रोसेस और ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके डेफिनेटली बताना, और ऐसे ही मज़ेदार एंड इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल के साथ बने रहो। और उसके लिए तो भाई आपको पैसा भी नहीं लगेगा, फ्री में कर सकते हो। और सब्सक्राइब करने के लिए सिंपली ब्लैक बटन पे प्रेस करें और बेल आइकन पे प्रेस करें ताकि रेगुलर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं एक फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद एंड लेट्स ग्रो टुगेदर।